नमस्कार, News super 7 के कैमरा की तरफ फिर रुख कर रहे हैं आप और मैं हूं सुधांशु। इस वक्त मौजूद हैं हम एक और नया मुद्दा लेकर जो कि यूपी से आ रहा है। यूपी के amethi में मैं आपको बता दूं कि एक शुक्ला परिवार है जहां की एक बच्ची जो 16 वर्षीय बच्ची थी उसको पांच दरिंदे ने घर में घुसकर जला दिया, जिंदा जला दिया। ये कितना रूह कपा देने वाली घटना है, इसकी कल्पना करने से भी इंसान की रूह कांप जाती है। यूपी में लगातार आप, ये तो घटना amethi की है, Deoria की घटना सुने थे आप, एक ही परिवार के पांच लोगों की निर्मम हत्या कर दी गई थी। यूपी में लगातार ऐसे मामले आ रहे हैं जिसमें ब्राह्मणों की हत्या की जा रही है। इस पर कब अंकुश लगेगा, कौन अंकुश लगाएगा, इसका जवाबदेही कोई लेने को तैयार नहीं है, चाहे सरकार किसी की भी हो। सब अपने अपनी रोटी सेकने पे दे रहे हैं। हमारे साथ फ्रेम में मौजूद हैं चंदन तिवारी जी। फिर एक बार इस मुद्दे पर इन्हीं से चर्चा होगी। चंदन तिवारी जी, सबसे पहले स्वागत है और एक बार फिर स्वागत है।
नमस्कार, प्रणाम सभी News Super7 को देखने वाले को।
आप अभी घटना की जिक्र सुन रहे थे जो मैं बता रहा था, amethi में एक 16 वर्षीय बालिका का जिंदे जला दिया गया, उसको पांच लोगों ने मिलकर ये घटना को अंजाम दिया। Deoria में घटना घटित हुआ, ऐसा ऐसा अनेकों घटना है, शायद आपको भी संज्ञान में होगा। क्या कहना चाहेंगे इस पर?
हम यही कहना चाहते हैं कि अभी तो ताज़ा मुद्दा है, माने मुद्दा क्या, माने ताज़ा खबर है जो amethi में हुआ।
जी। हम्म।
एक निर्मम जो शुक्ला परिवार की लड़की है उसको जलाकर मार दिया जाता है।
जी। हम्म। जी।
ये लव जिहाद का मैटर है।
हम्म।
और छोड़िए ना लव जिहाद हो या कुछ भी हो, लेकिन ये हम ये कह रहे हैं कि ब्राह्मण पर ही हमेशा
हम्म। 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 हम्म।
अत्याचार हो रहा है।
हम्म।
ये कब तक रुकेगा यूपी में? करीब चार साल से सरकार है या चार साल से ऊपर सरकार है और लगातार माने लगातार हम देख रहे हैं कि ब्राह्मणों का जनसंख्या ज़्यादा है।
हम्म। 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 जी।
उस एसआईटी भी मतलब टीम का गठन हुआ था अ, शुक्ला परिवार की लड़की का, उसका कोई खबर नहीं।
हम्म। हम्म।
और मारने वाले च- उसमें से तीन मुसलमान है, एक यादव जी हैं और एक अ, पाल जी हैं। लेकिन ये देखा जा रहा है कि हमारे ब्राह्मण समाज पे ही क्या हो रही है।
हम्म।
यूपी सरकार, हमको लगता है कि योगी सरकार ब्राह्मण विरोधी सरकार है, लेकिन हमारे ही समाज में कुछ दोगला नेता पैदा हो गए हैं जो इसको, इस मामला को निपटारा कर दे रहे हैं। तब जी, उप मुख्यमंत्री दिने जी हम इसका जोरदार ऐसे लोगों पर विरोध करते हैं जो जिस पार्टी में रहकर और उस पार्टी का अपना समाज का ही जब आ, कुछ बचा ही नहीं तो उस, उस पार्टी में रहने से क्या फायदा।
स्वयं brajesh pathak हैं, दिनेश शर्मा है, उप मुख्यमंत्री दोनों लोग हैं।
इस निर्मम हत्या पर कहाँ कोई वहाँ गया?
नहीं।
वहाँ कोई गया, ना कोई पार्टी गया, ना कोई ब्राह्मण समाज का संगठन गया, ना कोई वहाँ गया। हम प्रयास करेंगे कि वहाँ पहुँचे अपने टीम के साथ। मैं टीम नहीं तो मैं अकेला पहुँचूंगा अपने समाज के लिए। जहाँ भी ऐसा हमारे ब्राह्मण समाज पर अत्याचार होगा, सबसे पहले बोला हूँ कि चंदन तिवारी आवाज़ उठाएगा। और अगर सरकार से भी अगर हमारा लड़ना होगा तो हम लड़ेंगे और अपना कार्य करेंगे और उसके लिए हम कुछ भी करेंगे। हम मर जाएंगे अपने समाज के लिए, लेकिन झुकेंगे नहीं, ल- अंतिम सांस तक लड़ते रहेंगे समाज के लिए, ब्राह्मण समाज के लिए। इसके बाद Deoria हुआ। Deoria में क्या हुआ, इतना बड़ा बवाल हुआ, बड़े बड़े ब्राह्मणों लोगों ने वहाँ बड़ा कराया, नेता माने Politics कराया ये लोग, Politics करा कर उस मामला को दबा दिया गया।
हम्म।
ऐसे ही दबा दिया जाएगा, क्या होगा उसमें? उसमें भी कुछ नहीं होगा। न्याय के लिए लड़का मरता रहेगा, वो तो कुछ नहीं। नेता अपना पार्टी पाकिट भर ले रहे हैं ना, हम बस जीत जा रहे हैं ना। ये देखिए, ये भौकाल की सरकार हो गई है यूपी में। सब सरकार मतलब हम लोग एक हम ही लोग ऐसा कास्ट है जो ब्राह्मण कास्ट है, ये एक दबे दबे कुचला लोग हो गया है। हम लोग, हम उसको लगता ही नहीं है कि जो जो मन आए वो मार दे रहा है, जो मन वो काट दे रहा है। आज सबसे ज़्यादा हमारा कांड हो रहा है यूपी में। देखिए, उसके बाद गोरखपुर के एक लड़की थी काजल कुमारी, उसका भी ऐसी ही हत्या करा दिया गया।
घर को।
प्रयागराज में साधु को मार दिया जाता है। क्या करता है हमारा yogi सरकार? हम यूपी वाले से, खासकर यूपी के ब्राह्मण वाले से गुजारिश करते हैं, यूपी के ब्राह्मण से, कि आप ऐसे सरकार को मत चुनिए जहां आपका मान सम्मान और आप दिनों पर दिन आप हत्या हो रही है। आप क्या कर रहे हैं yogi सरकार? बोलते हैं कि ब्राह्मण के लिए क्या क्या किए हैं ब्राह्मण के लिए। हमको पहले मैं अपने युवाओं से और अपने समाज से, ब्राह्मण समाज से यूपी का अपील करता हूं कि आप लोग अब अब की बार दिखा दिया जाए कि हम लोग, अगर हम लोग कुछ नहीं दिखाएंगे तो सरकार भी सोचेगा ये लोग तो दल बदलू है, आ जा रहा है, मिल जा रहा है, कितना भी हत्या करेंगे, बलात्कार करेंगे, ये लोग कुछ नहीं करेगा, बस दिखावा के लिए। ऐसे सरकार, ऐसे भ्रष्टाचार सरकार को हम लोग काहे मानेंगे? हम हम लोग मूर्ख हैं? हम लोग मूर्ख नहीं, हम लोग जग गए हैं। देखिएगा, अगर यूपी में अगर इस पर न्याय नहीं होती है, सबसे पहला मुद्दा है Deoria वाला, भी ताज़ा मुद्दा है। अगर Deoria वाला पे घटना पे अगर
Deoria में स्वयं yogiadityanath भी हॉस्पिटल में उस बच्चे से मिलने गए थे जो बच गया था।
ये दिखावा के लिए है, अगर होते तो आज उन लोग का घर तोड़ने के लिए था, उस एक एक हुआ उसका तो इतना बड़ा बवाल हो वो लोग कर दिए हैं। वो लोग बहुत सारे पूरा भारत के रोड पे उतर गए, हमारा पांच हुआ,
बुलडोजर नहीं चला।
बुलडोजर नहीं चला। अगर आज हमारा समाज के साथ ऐसा हुआ होता, हमारा समाज करता तो उस पर देखते बुलडोजर के आप रोलर सब कुछ चला जाता है। लेकिन दूस आप हम लोग हैं, हम लोग अल्पसंख्यक हम लोग को कर दिया गया है, हम लोग को छांट दिया गया है, ब्राह्मण विरोधी बना दिया गया है। आप लोग देखिए ना, जिसको जो आ रहा है ना, बार बार ब्राह्मण पर ही टारगेट कर दे रहे।
हम्म।
मैं उस कमीने दोगले को बोल रहा हूँ कि देखो ब्राह्मण ब्राह्मण कम नहीं है, बस अगर ऐसे ऐसे मजबूर करेंगे तो युवा क्रांति हमारा पैदा हो जाएंगे हमारे सम, हमारे जितने भी भारतवर्ष में।
और समझिए रहे हैं कि इसका पैदा होंगे तो क्या करेंगे, कोई नहीं बचेगा, फिर पूरा सृष्टि विहीन हो जाएगा। अगर ऐसे होगा, हमारे समाज पर अगर अत्याचार होगा तो हमारा समाज खलबला उठा हुआ है अंदर से। हम लोग जैसा युवा लोग एकदम क्रांतिकारी हो रहे हैं, तो उस अगर क्रांतिकारी को रोकना है तो हमारा हमको न्याय देना हो पड़ेगा। हमारा सबसे पहला मुद्दा है इस लड़की जो शुक्ला परिवार की लड़की है सोलह बरस की, इस पे पहले विचार करना होगा हमारे yogi सरकार को। और उसके बाद है दे, Deoria का जो हत्याकांड है, अगर इस पे भी न्याय नहीं होती तो हम लोग रोड पे उतरेंगे। और वहाँ भी मैं बोल के आया हूँ,
नहीं, लोग तो बाद में है, कई नेता ऐसे हैं जो ब्राह्मण परिवार से ही आते हैं, ब्राह्मण जाति से ही आते हैं, चाहे किसी भी दल में हो, वो लोग भी इस पूरी घटना पे मौन धारण किए हुए हैं।
ये ये देखिए दोगलापंथी है, ये अपना अपना पेट पचाने के लिए ये लोग सब कुछ बेच दे रहे हैं। आज तो अगर दूसरे समाज का नेता होता तो वहाँ लड़ता, अंतिम सांस तक लड़ता, बस ये दिखावा के लिए है, बस समझिए। भी हमारा ब्राह्मण भाई, मैं अपील करता हूँ हाथ जोड़ के कि आप लोग बद, अपना सोच बदलिए। हम लोग का देखिए कोई नहीं है, ना सरकार है, ना पार्टी है, ना हम ही लोग को खुद लड़ाई लड़ना होगा। सब लोग देखिए वहाँ का रवि रवि किशन जी है, बड़े अपने आप को बड़ा शुक्ला ही मानते हैं।
शुक्ला ही हैं।
सारे वहाँ दिग्गज जो है ब्राह्मण में पड़े हुए हैं। वहाँ का दिग्गज क्या, उप मुख्यमंत्री ही ब्राह्मण है, फिर भी ब्राह्मणों के साथ ऐसा हो रहा है। हम लोग चल रहे हैं सट के। आप ही बताइए, हम यही आप बार बार अपील कर रहे हैं हमारे समाज के युवाओं से, यूपी के खासकर, कि आप लोग जगिए, नहीं तो ऐसे ही दिन भर कटा जाएगा, मारा जाएगा, कोई सरकार कुछ करने वाला नहीं है। हम लोगों को खुद लड़ाई लड़ना होगा। हमारे युवा हमारे जितने साथ है, आप लोग अगर News super7 के माध्यम से आते हैं तो उस पर कमेंट कीजिए और नंबर दीजिए, चाहे अपने मेरे इनबॉक्स में कीजिए इनके, और जुड़िए आप लोग। हम लोग एक अपना अलग अभियान चलाएंगे और लड़ेंगे अंतिम सांस तक।
ठीक है, तो आप सुन रहे थे चंदन तिवारी जी को। इन्होंने बताया कि जो हमारे समाज के कुछ नेता हैं जिन्होंने मौन धारण किया हुआ है इस बल पे, तो उनकी ज़रूरत अब नहीं है। युवा जागृत होंगे, युवा ही अपनी आवाज़ को बुलंद करेंगे और हर समस्या का हल खुद करेंगे। इस पर सरकार का दोहरा रूह नहीं चाहिए। हमारे समाज, हमारे लोग अब जागृत होंगे और इस घटना पर धारण होंगे। फिलहाल आप जुड़े रहिए News super7 के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।